Hello everybody, this is Yes Pandit here and I welcome you all to the Catalyst Group GS Classes. आज हम Economics स्टार्ट करने वाले हैं और अपने तरीके से कहानी वाले और मैं इन आपिक वाले तरीके से आज मैं आपके दिमाग में Economics चिपकाने वाला हूँ. जिससे आपको अभी सिंदिक में Economics नहीं बोलो, बच्चे बोलते सार, Economics बहुत टफ होती है, Economics टफ होती ही नहीं है, कुछ भी टफ नहीं होता है, जैसे मैंने हमेशा बोला है, सिर्फ concept और कहानिया समझ में आनी चाहिए, जैसे मैं पढ़ता था, वैसी आपको पढ़ाऊंगा, आपको History, Policy, Classes YouTube पे Continuous चल रही है, वो आप देख सकते हो, आपको Playlist में मिल जाएगी, Geography भी चल रहा है, तो basically हमारे सारे subject चल रहे है, History of 1930 के आसपास आ चुके हैं, जो Continuity में चलता रहेगा, Policy, Geography और Economics भी हैं, Weekend में आपको मिलती रहेगी, उससे पहले Class Start करने से पहले, मैं अपना थोड़ी सी खुशी जाहिर करना चाहता हो, हम लोगों आ जैसे आपको पता था, UPSC, EPFO का कोर्स लाँच किया था, एक तीने सार रुपे का, और बहुत सारे admissions हुए हैं, और हो रहे हैं, और जब आप लोगे message आते हैं, कि सर, हम लोग कोश्चन सॉल कर पा रहे हैं, उसका कहीं न कहीं output आ रहा है, और हम लोग expect कर रहे हैं, कि result आप लोग का आएगा, result के बाद साथ में बैठके, सब बढ़िया party करेंगे, पर मेहनत अपनी continuous करते रहो, और जैसे हमीशा मैं बोलता हूँ, दिमाग हमें लगाने दो, बस मेहनत continuous रखो, बाकि हम लोग को आपक imagine भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारा main name होता है, कि आप लोग पढ़ो, अच्छा content पढ़ो, fees हम इतनी कम रखेंगे हैं, कि आप जेव से अराम से निकाल दो, जितना हम रखते हैं, जो हम और faculties को देनी होती है, सारे system के लिए, उसके ज़्यादा हम करते ही नहीं, कि requirement ही नह economics कैसा subject है, मैं बढ़ा typical subject है, बढ़ा tough subject है, कोई typical, कोई tough subject नहीं है, economics एक ऐसा subject है, जो actual में हमें बचपन से पता होता है, हम जो पैदा होते हैं तो हम अपने घर में हो चीज़े देखते हैं, हम अपने आप automatically ये system सीख जाते हैं, जिसको बोलते है economics, system क्या होता है, अगर आप ये हो दिखो लिखा, आपका नाम the greedy boy, मैं आपने तरीके से समझाओंगा, जैसे मैं समझाता हूं, mind mapping, अपने आप बसांके कान और बड़ी-बड़े दिमाग खोल के इसको देखते रहे ना, screen को, ये आप हो, मालो आप लालची हो, आपके हाथ में एक ये पढ़ा ही नहीं थी, मेरे पास अगर पांच रुपए होते थे, तो मैं उस दुकान पर जाता था, जो दुकानदार मुझे पांच रुपए में तीन समुसे देगा, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि मैं समुसा खाना चाता हूं, मेरा ये मन है, मेरी ये चा है, मेरी ये डिमांड है, समझना बात को, हम टेकनिकल चीजों को प्रॉपर वे में, इजी तरीके से चीजों को समझेंगे, एकनॉमिक्स के अंदर प्रॉबलम क्या आती है बच्चों को, कि जो टेकनिकल लेंगज होती है, जो किताबों में लिखी होती है, जो पढ़ाया ज आती है, आपका मन हुआ समोसे खाने का, आपके अंदर एक डिमांड आया, आपके ने जब बन किया और आपके पास एक डिमांड है, तो अब आपके पास उस डिमांड को पूरा करने के लिए पैसे होने चाहिए, समोसे फ्री में तो देगा नी, तो इसका मतलब जो पैसे हो मैं पूरा करूँ । मेरा मन हो रहा है , इसके पास उसके पास उसके पास Plus पास है उस चाहत और demand को पूरा करने के लिए हमारे पास जो resources है उन resources का ऐसे utilization करो ऐसे management करो ऐसे system बनाओ कि वो demand बढ़िया एक तब तरीके से पूरी हो जाए और जो output मिले वो भी satisfactory मिले समझ में आया demand पूरी करने है satisfactory output मिलना चाहिए और उसके लिए जो resources है वो resources का effective utilization करना है ये बच्चा जाएगा समझ से रहे तो तो तीन समझ से खरीदेगा जहाँ 5 रुप में 3 मिलेंगे क्योंकि resources इसके पास उतनी ही है extra पैसे नहीं है इसके पास extra नहीं है extra नहीं है पैसे इसका मतलब इसके पास जो resources है वो limited है जो पैसा है वो limited है उतने ही limited पैसे में demand पूरी करनी है उतने ही में demand पूरी करनी है अच्छा ये भी हो सकता है कि इसका मन 4 समोसे खाने का हो क्यों नहीं हो सकता? भूगा बच्चा है स्कूल से लोट गया रहा है विचारा भूक है टिफिन भी दोस्तों आखा लिए अशीन के अब इसका अगर मन कर रहा है कि ये 4 समोसे खाए लेकिन पैसे इसके पास 5 रुपे ही है तो अब ये मन मारेगा क्योंकि 4 समोसे नहीं दे रहा वो आदमी भी वो भी 5 में 3 समोसे दे रहा है तो अब ये मन मारेगा इसका मतलब कही न कहीं कभी न कभी डिमांड पूरी होती है लेकिन हमें कहीं न कहीं थोड़ा सा एड्जस्मेंट भी करना पड़ता है economics इन सब चीजों को जोड़ के बनाया जाता है economics का मतलब होता है आपकी demand को पूरा करना है और demand को पूरा करने के लिए आपके पास resources है demand आपकी unlimited हो सकती है चाहने को तो मैं 100 समूसिस हो सकता हूँ पाज़ पर मिल जाए लेकिन नहीं मिलेंगे demand पूरी करने के लिए resources का effective management या utilization करना जिससे satisfactory output और बढ़िया result मिले समझ में आया यह आपको आता था अभी मैं आपको बोलूँ कि बेटा ये पैसे लो 10,000 रुपे और जाके एक phone खरीद लो तो आप वो phone खरीद हो जिसके पास बढ़िया features होगे 10,000 रुपे में क्योंकि आप जानते हो कि बढ़िया चीज इतने ही पैसे में खरीद नहीं है तो आप बढ़िया चीज इतने ही पैसे में खरीद नहीं है तो limited resources है demand तो बहुत कोई हो सकती है लेकिन महाँ पे adjustment करो कि ठीक है कोई बात ये नहीं खरीद तो करीते हैं लेकिन यहाँ भी मुझे satisfaction मिल रहा है समझ में आया तो मैं यह कह सकता हूँ यहाँ पे in short में यह कह सकता हूँ यहाँ पे कि यह जो हमारे concept है वोई concept यह कहते है economics की unlimited desire है मेरी चाहत बहुत बड़ी है चाहत बहुत बड़ी है चाहत पूरी करने के लिए जो resources मेरे पास है वो limited है resources की कमी है मेरे पास इनसान हर level का हो चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो चाहे वो किसान हो चाहे वो business man हो उसकी चाहत बड़ी ही होती है याद करो आपके पास जब mobile नहीं हुआ करते थे तो हम phone से काम चलाते थे जब mobile आने लग गए तो बन में आया बड़ी screen वाला mobile चाहिए touch वाला mobile चाहिए जब touch वाला mobile आ गया तो फिर tablet चाहिए इसका मतलब हमारी demand कभी रुकती नहीं है इनसान की nature है इनसान की एक nature है कि उसकी जो desires है वो कभी भी रुकती नहीं है वो desire बढ़ती चले जाती बढ़ती चले जाती जितरा ऊपर जाओगे उतना ज्यादा desire बढ़ेगी आज आपके पास bike होगी कल आप car खरीदोगे आप जब car खरीदोगे तो आपको और बड़ी car चाहिए होगी फिर आप और बड़ी खरीदोगे तो आपको raw story होगी इसका मतलब क्या होता है आपकी demand unlimited है लेकिन जेब में पैसा तो limited है ना जेब में पैसा limited है उसका utilization करके अपनी demand को पूरा करना है कि आपको satisfaction में जाओ और proper तरीके से output में जाओ जरूरी नहीं है सारी demand पूरी हो जाए लेकिन हाँ इतनी पूरी हो जाए कि मेरा काम हो जाए समझ में आया इसको बोलते है economics इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि किसान हो तो किसान भी चाहेगा कि मेरे पास अगर 100 गच की जमीन है तो मैं 200 गच की परकर है कोई काम करता है कोई जॉब करता है तो उसको लगता होगा कि यार मैं ये जॉब कर रहा हूँ तो मैं ये जॉब पे स्विच कर जाता हूँ हम लोगते चाहते हैं हमीचा अपग्रेट करना अपने आपको बस अपग्रेडेशन के लिए हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होती है इनसान को अग्रेट करना है अगर जॉब में तो उसे थोड़ी सी जो अपनी नौलेज है उसको ब्रटर तरी किसे पर प्र पर तरी किसे उट्लाइज करना पड़ेगा अगर और प्र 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 तरी किसे उट्लाइज करना पड़ेगा अगर शॉब कीपर को दुकाल बढ़ानी है तो जो उसका बिजनस है उस बिजनस को प्र पर तरी किसे मैनेज करना होगा तब ही वह आगे जाके बढ़ पाएगा इस सारे चीजे एक management के अंदर आती है कि management क्यों हो रहा है कि demand को पूरा करना है किस के साथ जो limited resources है उनके साथ तो यही management economics कहलाता है अभी हम definition पर नहीं जारे है technical अभी हम concept पर समझने की बात करना है यह concept के बात definition चुटकियों में समझ में आ जाएगी यह आदमी आपके सामने खड़ा हुआ है, यह आदमी चाहता है कि इसको car खरीद नहीं है, इसके दिमाग में car है, इसके दिमाग में car है, इसके हाथ में पैसे है, यह जो desire है यह पूरी करने के इसको क्या चाहिए, इसको resources है, जो कि limited है, resources चाहिए इसको और resources मालो for example, यह imagine करता इसको सही है कोई SUV बड इसके पास जो resources है वो इसको कहती है कि नहीं मीटा सिदान ले लो बहुत बड़ी बात है वो भी लेना तो ये क्या करेगा थोड़ा adjustment करेगा लेकिन कहेगा हाँ ठीक है कार तो ले रहे हैं लेकिन सिदान ले लेते हैं कोई बात नहीं मतलब ये satisfy हो जाएगा लेकिन फिर वोई चीज है फिर वोई चीज है एक बड़ satisfy होने के बाद फिर इनसान दुबारा से वोई चीज सोचने लग जाता है क्योंकि demand तो unlimited है लेकि resources scales है scarcity scarcity of resources मतलब resources की कमी होना resource कुछ भी हो सकता है generally monetary terms में हम उसको पैसा भी बोल सकते है कुछ भी बोल सकते है तो वो resources मतलब जो चीज़ें आपकी demand पूरी करने में आपको help कर रहे है वो resource है और जो आपके पास कम है resource हमेशा कम रहेगी चीज का ध्यान रखना चाहे अम्मानी हो उनके पास भी resources ही कम ही रहेगी क्योंकि अम्मानी भी आपने आगे की सोचेगा demand हमेशा resource है 10 कदम आगे रहती इस चीज का ध्यान रखना क्योंकि demand depend करती है आपके इस level बे बैठे हो और resource depend करती है उस level से पीछे वाले system पे यहां कि आपको हमेशा लाएगा आप हमीशा आगे ही सोचते हो ना चीज तो पीछे वाले चीज से आगी होती है Always ही बात है इसका अगनल यहां यहां क्लियर हो गया है resource बढ़ती चले-चले-ए रही है increasing है unlimited है management करना है proper तरीके से तो हमारा काम हो जाएगा, काम हो जाएगा मतवभा मने एक demand पूरी हो जाएगी, लीकिन एक demand पूरी होगे मिरे पास दूसरी demand आजाएगी अब दूसरी demand आजाएगी तो फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं resource search करने लग जाओंगा फिर यह आदमी रिसोर्स जूडने लग जाएगा, फिर यह आदमी को solution निकालने लग जाएगा, फिर इस demand को पूरा करने का resource जूडने का, कुछ adjustment करेगा, तो फिर टीस्टी demand आजएगी, demand कभी रुभी रुखती, समझ में आ गया, और alliance ले लो ना, पहले sim निकाला Jio, Jio Sim नि पड़ेगी, बंतर resource जूडएगा, पनी demand पूरी करने के रहे, तो funding ले रहे, आप funding हो रहे है, यह आप फेस्बुक से यह investment कर दो, रिलाइस के अंदर, यह investment कर दो, रिलाइस के अंदर, क्यों कि बस पैसा आ जाएगा, पैसा आ जाएगा, तो रिसोर्स आजएगा, रिसोर्स दूसरी चीज़, एक चीज़ clear यहाँ पर हो चुकी है, कि demand इंसान की बहुत सारी होती है, एक time पर हो सकता है, मेरे पास 4 खोईशे हो, हो सकता है, मैं 5 चीज़े करना चाहता हूँ, लेकिन हर 5 की 5 चीज़े same time पर पूरा होना is not practical, not possible, इसका मतलब क्या होगा, जो मेरे पास resources है, मुझे उन से demand पूरी करना है, लेकिन जरूरी नहीं है, मैं 5 की 5 demand पूरी कर लो, तो अब मुझे यहाँ पर decision लेना पड़ेगा, कि कौन से demand पूरी करना मेरे लिए जादा better है, समझ में आया, इस दूसरा concept है, demand पूरी होगी resources से, satisfactory output बिलना चाहिए, लेकिन demand तो बहुत स पूरी हो जाए, तो अब आप क्या करेगा, अब वो इनसान ही सोचेगा, कि इन सब चीजों में से, कौन सी चीजे खाके मेरे को एकदम मजा सा आ जाएगा, एकदम मेरी बढ़िया चीज जाएगी, तो इसका मतलब आप decision making का time आ जाता है, मतलब कहने का यह है, मतलब कहने का कि प्यास जो लगती है इनसान को वो unlimited होती है, प्यास तो हमें कितना में लग सकता है, नहीं पी होगे पानी तो लगती रही है, लगती रही है, लेकिन पानी तो limited है, लेकिन पानी की bottle अगर एक है आपके पास और आपके अरिया में सूखा पड़ा है, तो आपके पास दो अ इसका आप एक चीज़ समझ में आ चुकिए, इनसान अब decision लेगा, multiple demands होती है, तो वहाँ पर multiple demands को limited scarce resources, कम resources के साथ पूरा करने के लिए इनसान को क्या चाहिए होता है, decision लेना होता है, सोचना होता है कि कौन सी चीज़ करके मेरे को जादा satisfaction और बढ़िया best output मिलेगा, तो 5 चीज़े खाने को थी, तो अब मैं वो चीज़ खाऊँगा, जो मेरे को best लगेगी, मतलब मैंने decision लिया, कौन सा decision लिया, जो best लगेगी, मतलब best output देगी, जब एकी चीज़ मेरे को खानी तो मेरे पास resources थी, उसके लिए मैंने best, जितनी ज्यादा वो चीज मिल जाए है, उ decision making यहाँ पर आ जाती है, किसी भी चीज़ का example ले सकते हो, for example, किसी भी category ही है, हर चीज़ हर लेवल पर, एक्लाविक हर लेवल पर same है, हर किसी के साथ same है, हर country के साथ same है, चाहिए develop हो चाहिए, developing हो चाहिए, गरीब country हो चाहिए, हमीर country हो चाहिए, कोई फरक नहीं परता है, सब के सब के साथ demand unlimited है, और resources सब के पास limited है, क्योंकि demand resources हमेचा आगे रहती है, देखो, कोई किसान है, उसके पास hundred hectare land है, जमीन है उसके पास, hundred hectare land की जमीन है, वो चाहिएगा, उसके अस confusion है, कि मैं game होगा हूँ, कि मैं चावल होगा हूँ, कि मैं cash crops होगा हूँ, cash crop मतलब बजार में भीख सकते हैं, वो भी confused है, उसके पास multiple demand है, फिर वो देखेगा, जमीन मेरे पास इतनी है, अच्छा ठीक है, इस जमीन में अगर मैं यह वो आँगा, तो मेरे पास इतना कर्चा आएगा, ये इस पे पैसा लगाँगा, वीट पे तो मैं इतना वीट पैसा लगा कि 100 रुपे लगेगा वीट पे, लेकि मैं 500 रुपे का वीट बेच लूँगा, और चावल लगाँगा तो मेरे को 600 रुपे लगेगा, लेकिन 800 रुपे का बेच लूँगा, लेकिन कैश्टरॉप लगाँगा, तो मेरे पास इतना वीच हो सकता है, तो मैं decision लूँगा जहां पर best output मिलेगा, कौन सी जगे best output मिलेगा, जहां पर उसका मन लगेगा, कौन सी जगे मन लगेगा, जहां पर उसको फायदा होगा, किस बेस पे, उसके resources जो है, जहां पर उसको लगा के maximum output निकाल सकता है, सेम केस हो गया business man का, business man के पाद दो option होते हैं, वही ठीक है कोई manufacturing का business डाल देते हैं, या कि investment कर देते हैं, किसी और company में investment कर देते हैं, पैसा तो मेरे पस उतरा ही है, पैसा मेरे पास, मान लो, एक करोड़ रुपे है, अब एक करोड़ रुपे को मेरे उपर depend करता है, कि मैं कहां पर investment कर दूँ किसी और की business के उपर, या फिर मैं अपना कु होनी चीए, बेस तरीके से, किसनी कम resources है, उतनी कम resources के, एक चीज़ या clear है, demand जो है, वो unlimited है, अच्छा एक चीज़ और clear है, दूसरे वाले पार्ट को भी पहले वाले पार्ट में जोड़ तो, पहला वाला क्या पढ़ा था, demands unlimited, resources limited, दूसरा पढ़ा था, demand same time पे भी बहुत स किसान होचा है, business man होचा है, shopkeeper हो, resources उस time पे उनके लिए कम ही है, scarce, scarcity है, कम ही है, resource की, उस resource का use करके उन्हें अपने demand पूरी करने और decision लेना है, कि मैं इन resource के लिए, गे हुगाना बेटर रहेगा, rice हुगाना बेटर रहेगा, cash drop हुगाना बेटर रहेगा, इसका मतलब इन resources को ऐसे use करना है, कि मेरी कुछ demand पूरी भी हो जाए, और मुझे satisfaction मी मिल जाए, और output मी मिल जाए, तो यहाँ पे कुछ न कुछ हमें adjustment करना पड़ता है, कुछ पाने के लिए, कुछ खोना पड़ता है, मतलब अगर एक shopkeeper है, वो कपड़े की दुकान भी खोलना चाहता है और वो परचून की दुकान भी खोलना चाहता है, लेकिन पैसे उसके पास होते नहीं है, तो अब now you have to take a decision, कि let's leave this, कपड़े की दुकान बाद में खोल लेंगे, बाद में खोल लेंगे मतलब उसने एक demand में adjustment किया, क्यों, क्योंकि उसके पार resources कम थी, लेकिन उसके demand multiple थी, अब उसने जो resource थी, ये लगाई पचून की दुकान पे, management किया, उसने इन चीजों का, management, एक चीज़ छोड़ी, management किया, limited resources को, unlimited demand पूरी करने के लिए, कुछ demand को छोड़ा, और एक demand को पकड़ा, जहां से उसे क्या मिल रहा था, maximum output, समझ में आ रहा है, concept, रटवा नहीं रहा concept, ठीक है सर, ये हो गए मेरे concept दो, पहला concept, demand बहुत सारी है, resources बहुत कम है, बहुत सारी demand को कम resource से पूरा करना है, तो कहीं ना कहीं, हमें adjustment करना पड़ेगा, क्योंकि same time पे demand भी बहुत सारी हो सकती है, दो दीजों को जोड़ दिया, अब आज जाओ, economics की technical language पे, जो हमें household और nomos का मतलब होता है, management, मतलब basically economics का अगर meaning देखोगे, तो household, management, समझ में आ रहा है, management, household, अब household आपका घर भी हो सकता है, आपके घर भी तो खर्चा चलता हो, अब ममी पूरा system देखती होंगी, कि ये समान लाना है, घर का इतना खर्चा लाना है, महीने का ये समान लेके आ अगर country को manage करोगे, तो बड़ी economics हो जाती है, macro economics हो जाती है, जब छोटी time में, छोटी जगे काप करोगे, company की बात करो, चोटी सी company में आप देख रहे हो, आपना खुद का system देख रहे हो, तो micro economics हो जाती है, micro मतलब छोटा, macro मतलब बड़ा, बड़े system में same concept देखोगे, demand बोला जाता है, जो definition books में आपको मिलेगी, कि it is the study of human efforts, human जो effort मारता है, क्या क्यों मार रहा है effort, क्योंकि उसको demand पूरी करने है, किसके साथ, limited resources के साथ, तो वो ही definition लिखी होती है, it is the study of human efforts to satisfy, satisfaction, तीन खाके भी करा था न, चालता मुझे नहीं मिल ला है, तो तीन खाके इपन distribution of goods and services, production and distribution of goods and services, goods मतलब समान, services मतलब जैसे, जो काम किया जाता है, जो workers होते है, जो service sector होता है, जैसे teacher होता है, इस सब service sector के अंदर आते है, production and distribution, अच्छा अब ये टेक्निकल दो बड़ और आगे sir, अब बताओ ये क्या होते है, आजो, production का मतलब होता है, किसी भी चीज को of making things, चीज कैसे बनती है, चीज कैसे बनती है, चीज कैसे बनती है, जो एकदम ताजा-ताजा मिलता है, एकदम direct निगलता है, और गानिक तरीके से, जो raw material होता है, उसका use करके अगर कोई चीज बना रहे हो, तो वो production कहलाता है, बनाना, production, ठीक, एक होता है, distribution, distribution का मतलब होता मेरे पास कुछ समान है, कुछ पैसा है, कुछ चीज़े है, उसको मझे अलग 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 टाइप के लोगों को देना है, तो basically कहा जाता है, it is the way of distribution, of total wealth, किसको दिया जा सकता है, individuals को दिया जा सकता है, या फिर total factors of production, प्रोडक्शन का मतलब किसी चीज़ को बनाना, किसी भी चीज़ को बनाने के लिए क्या क्या चीज़े लगती है, जमीन लगती है, लेवर लगती है, पैसा लगता है, इंटरप्राइज कंपनी लगती है, तो जो distribution कर रहा है, जो wealth देनी है इन लोगों को, जो इन सबको distribute करके भेजनी है, जो government decide करती है, इसको इतना इतना sector distribute करके देते हैं, जब budget अगर आता है, तो वो सारी चीज़े हमारा distribution बताता है, कि किसको कितना point जाना चाहिए, समझ में आ गया है, क्यों जाना चीज़े, क्यों कि अंटिमेंटरी production हो रहा है, production क्यों हो रहा है, क्योंकि लोगों की demand है, बना क्यों रहा है चीज़े, बना क्यों हो रहा है, क्यों कि मन हो रहा है, क्यों की चाहत बहुत है, चाहत बहुत है, मन बहुत है, पूरी करनी है, पैसा जेन में है नि, जितना है, उसी से पूरी करेंगे, तो satisfaction मिलना चाहिए, क्योंकि maximum output चाहिए, best output चाहिए, अच्छा, अगर ये सारा system चोटी जगे देख रहा हो, घर पर बैठके देख रहा हो, चोटी company का system देख रहा हो, तो वो आता है micro economics के अंडर में, micro economics का system ये कहता है, कि ये house old, घर का हो गया, चोटी चोटी फर्म्स हो गई, company industries हो गई, एक एक जगे का, चोटी चोटी जगे की, जो कर एक system देख रहा हो, सारे की यही चीज़े, कैसे utilize करके production निकालना है, कैसे management देख रहा है, तो वो micro economics का level आ जाता है, अच्छा, macro economics के अगर हम बात करेंगे, macro बड़ा, macro economics मतलब होता है, जैसे government का system, government कैसे system चला रही है, पूरा high level पे, जब एक company यह बात नहीं कर रहे है, जैसे for example, inflation होता है, national output होता है, कि इस country की कितना output है, कितना output country दे रहा है, तो यह तो बड़े level पर देखा जा रहा है, तो बहुत सारे चीज़ों को जोड़ दिया गया, किसको जोड़ा गया, micro चीज़ों को जोड़ा गया, छोड़े चीज़ों को जोड़के, बड़ा economics बना, बड़ा system बना, उस बड़े system का overall study अगर आप करोगे, कि भाई कहां से resources रही है, क्या demand है इस पूरे system की, क्या requirement है, management कैसे देखना है, तो वो macro economics के अंडर में आ जाता है, जैसे बड़ी-बड़ी चीज़े में आपको बता दिया, price का changes आना, inflation होना, unemployment, ये बड़ी-बड़ी चीज़े है, unemployment एक कंप्री पे problem हो रही है, तो वो macro level पे देखा जाएगा, लेकिन बहुत बड़ी skill पे देख रहे होगा, पचारों कंप्री होगा, तो वो macro level पे देखा जाएगा, that is macro economics, economics means management of household, household management, household can be anything, अगर छोटे level पे देखोगे तो आपका घर है, जो आपकी महमी देखती है, तो तीनों क्लासे समय concept समझ में आ गया, तो बागी क्लासे में हलुआ है, हलुआ, ग्राफ ऐसे बन जाएगा, जो ग्राफ देखके डरते हैं, बहुत विचल भिचलत है, कि अभी ना कुछ ना कुछ चाहिए, होता है, खाइक्ल दी, बच्वन में, बाइक चाहिए, बाइक मिल गई, बच्वन में, बड़े होके, vision, car चाहिए, car मिल जाएगी, sir, SUV मिल जाएगी, sir, Boss Price, eoice, bro. Rus Price मिल जाएगी, sir, desire जो है न वो हर चीज़ का कारण desire खतम कर लोगे तो सब problem, सारी तक्रीफा चीज़ खतम हो जाएगी हर चीज़ का जो base है that is desire बट मेरी एक चीज़ दियान रखना first deserve then desire पहले deserve करो कुछ बनना फिर desire बनानी चाहिए मैंने बोला है मिलते हैं next class में economics की economics की सारी class चलेंगी history की चल रही है, politics की चल रही है geography की चल रही है, सारी सारी चल रही है इसके लावा अगर आपको कोई course जोइन करना है तो कर लो classes उसकी भी चल रही है, मस्त रहो एश करो, बढ़ते रहो, मैनत करते रहो